पाकिस्तान को नया प्रधान मंत्री मिल गया क्रिकेट के पिछ पर पारी खेलने वाले इमरान खान अब सियासत में सबसे बड़ी पारी खेलने जा रहे हैं तहरीक इंसाफ पार्टी के प्रमुख इमरान खान ने पाकिस्तान के 22 प्रधान मंत्री के तौर पर शपत ली राश्रोपती ममनून हुसैन ने उन्हें शपत दलाई काले रंग की शेरवानी में वो शपत लेने पहुँचे थे जहां उर्दू जमान में उनकी शपत होई इससे ठीक एक दिन पहले नैशनल इसम्बली के शक्ती परिक्षण में उन्हें 176 वोट हासल हुए जबकि शाबाद शरीफ को सिर्फ 96 वोट गौतलाबे की 25 जुलाई को जब पाकिस्तान चुनाव के नतीज़े आये थे तब इमरान खान की तहरीक इंसाफ पार्टी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उपरे थी और तभी तैय हो गया था कि इमरान खान ही पाकिस्तान के अगले प्रधान मंत्री बनने वाले शबत क्रहन समारों में इमरान खान के लिए लखी रहने वाले उनकी तीसरी बीवी बुशरा और पिंकी पीर भी मौजूद थी एक तरफ शबत क्रहन का कारेक्टरम चल रहा था तो दूसरी तरफ पड़े वाले लिबास में बैठी पिंकी पीर लगातार माला फेटी नजर आ रही थी हालंकि शबत क्रहन के दोरान इमरान खान कई शब्दों का ठीक ठीक उचारण भी नहीं कर पाए इस समारों में पाकिस्तान के दरजन बर क्रुकेटर्स के साथ भारत के क्रुकेटर और नेता नौजोद सिंग्स सिधू भी मौजूद थे समारों में मौजूद पाकिस्तान के सेना प्रमुख कमर जाविद बाजवा ने नौजोद सिंग सिधू से काफी देर तक बात चीत की गौर्टलबे कि इमरान खान ने अपनी सियासी पारी के शुरुवाद साल 1996 से की थी इसी साल उन्होंने तरीक इंसाफ पार्टी का गठन किया साल 2007 में मुश्चरफ के विरोत में उन्हें जेल में जाना पड़ा 2008 में इमरान खान ने पाकिस्तान चुनाओं को बहुशकार किया था 2013 में उन्होंने नया पाकिस्तान का नारा दिया लेकिन 2018 उनके स्यासी करियर का सबसे शांदार साल रहा इसी साल धार्मी कुरूब उश्रा से उनकी शादी हुई और इसी साल वो प्रधान मंत्री भी बन गए